Hello students, welcome to Biomentors Classes Online. Today we are going to discuss the next topic in our chapter Mechanical Properties of Solids. और आज के इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं स्ट्रेस वर्सेस strain curve. तो उसके लिए हम लोग अपने लेक्चर की शुरुआत करेंगे। वीडियो से पहले हम लोग इसको देखते हैं कि यहाँ पर क्या हो रहा है। तो यहाँ पर हम लोग देख पा रहे हैं कि आपके पास में एक इंस्ट्रूमेंट लगा हुआ है जिसके अंदर में एक रॉड लगी हुई है और यहाँ पर हम लोग फोर्स अप्लाई कर रहे हैं और इस फोर्स को अप्लाई करके हम लोग क्या कर रहे हैं, इसमें एक स्ट्रेन प्रोड्यूस करने की कोशिश कर रहे हैं। पहले बस आप इसको देख लीजिए एक बार, उसके बाद में मैं आपको इसको एक एक करते हुए एक्सप्लेन करूंगा। अब देखो यहां पर मैंने क्या किया कि फोर्स को हटा दिया, तो फोर्स को हटाने से वापस से आपकी जो लेंथ थी ओरिजिनल लेंथ वहां पर वापस से प्राप्त हो चुकी है। फिर से हम लोगों ने एक बार और फोर्स लगाया, लेकिन इस बार जो फोर्स है वो थोड़ा सा और ज्यादा अप्लाई किया है, मतलब स्ट्रेस को आपने बढ़ा दिया है, स्ट्रेस को बढ़ा दिया है। फिर हमने स्ट्रेस को फिर से रिमूव किया, तो हमने कुछ चीजों को यहां पर ऑब्जर्व किया है। कुछ चीजें जो यहां पर ऑब्जर्व हो रही हैं उनको आप ग्राफ में भले ही नहीं देख पा रहे हो, लेकिन आगे मैं समझाऊंगा। नाउ एक बार पॉइंट ई तक पहुंच गए, फिर मेरे को अच्छा लगा तो मैंने फिर से एक बार और खींचा और एक बार खींचा, फोर्स अप्लाई किया, फोर्स अप्लाई किया मतलब स्ट्रेस अप्लाई किया, और स्ट्रेस अप्लाई करने के पश्चात यहां पर आपको एक नया पॉइंट यहां पर देखने को मिल गया है ग्राफ पे, वो है ई डैश। और अब देखो जैसे ही मैंने इसको छोड़ा है तो यहां पर नीचे एक पॉइंट एस आ गया जो परमानेंट डिफॉर्मेशन को यहां पर बता रहा है। ठीक है, मैं यहीं खड़ा हूं, कहीं गया नहीं हूं। अब इसके बाद में आगे और फोर्स लगाया है तो इसके बाद में ये ग्राफ बनता हुआ नजर आ रहा है, और इस ग्राफ के साथ में इसको भी देखना साथ में। ठीक है, अब इन्हीं चीजों को मैं आपको प्रॉपरली एक एक पॉइंट करते हुए यहां पर एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूं और लेट्स स्टार्ट इट। ठीक है, सो स्टार्ट करते हैं। हेडिंग डाल लीजिए बेटा, क्या हेडिंग डाली है आप लोगों ने? Stress versus strain curve, stress versus strain curve. इसके अंदर में बेटा यहां पर यदि आप देखते हैं एक्स एक्सिस पर आपके पास में स्ट्रेन रहेगा और वाई एक्सिस पर आपका स्ट्रेस रहेगा। ठीक है, अब इस ग्राफ की जो शुरुआत होती है तो ग्राफ की शुरुआत करने के लिए कुछ चीजें मुझे आपको पहले से ही बता के देनी पड़ेंगी, और वो क्या है कि हम लोग यहां पर जो पढ़ रहे हैं stress strain curve के अंदर में, वो पढ़ रहे हैं behaviour of Steel wire, behaviour of steel wire. अब देखो ये जो हम लोगों ने देखा अभी, उसको हम लोग थोड़ा सा डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। हम लोग क्या करते हैं कि एक मेटल की वायर लेते हैं। मेटल में स्टील भी हो सकता है, कोई और दूसरा भी हो सकता है, लेकिन हम लोग, मैंने लिख दिया कि भैया एक स्टील की वायर है, जनरली वो कोई भी मेटल की हो सकती है। अब हम लोग क्या कर रहे हैं, इससे हम लोग लोड अप्लाई कर रहे हैं और ये लोड जो है वो है आपका कंटिन्यूअसली इंक्रीजिंग लोड। ये लोड कैसा है, this load is continuously increasing load. यहां पर हम लोग अप्लाई कर रहे हैं। कंटिन्यूअसली इंक्रीजिंग लोड कैसे लगाएंगे, तो हम लोग क्या करेंगे, आधा आधा किलो के स्टेप्स में भाई एक वायर लटका दी पहले आपने कहीं पे, और वायर के बाद में नीचे कहीं तराजू वगैरह लगा के भैया उस पर आधा किलो रख दिया पहले, फिर और आधा किलो रख दिया, फिर और आधा किलो रख दिया, फिर और आधा किलो रख दिया। ऐसे करते करते स्टेप्स में हम लोग उस वायर से क्या करेंगे, लोड, उस वायर पर लोड अप्लाई करेंगे। अब इसमें क्या होगा कि अब हम लोग आधा आधा केजी के स्टेप्स में जब कर रहे हैं तो एक स्टेप ऐसा आएगा, एक सिचुएशन ऐसी आएगी कि वो वायर टूट जाएगी, ठीक है। अब हमें उस वायर के टूटने के पश्चात अब हमें एक आइडिया लग चुका है कि आपकी वायर किस पोजीशन पर आकर के टूटती है। क्या आइडिया लग गया मेरे को? हाँ। तो अब जब आइडिया लगा है तो यहां पर एक पॉइंट जो हम लोगों ने अभी तक नहीं यहां पर देखा है वो ये है कि मैं धीरे धीरे लोड अप्लाई कर रहा हूं। लोड अप्लाई कर रहा हूं मतलब मैं क्या कर रहा हूं, I am increasing the stress. मैंने क्या इंक्रीज किया है, स्ट्रेस का लेवल इंक्रीज किया है। स्ट्रेस का लेवल इंक्रीज करने से धीरे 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 उस मेटल की वायर में क्या प्रोड्यूस हो रहा है, स्ट्रेन प्रोड्यूस हो रहा है। प्रतिबल लगाने पर विकृति उत्पन्न हो रही है। क्या ये बात समझ में आ रही है? ओके। सो अब हम लोग अपनी इस कहानी को फिर से शुरू करते हैं। अब मुझे उस वायर के बारे में आइडिया लग गया, मैंने दो आइडेंटिकल ली थी तो एक को तो तोड़ के बैठ गया मैं, अब दूसरी फिर से लगा लेता हूं। अब मुझे मालूम है कहां वायर टूटती है। तो अब बिहेवियर को समझने के लिए स्ट्रेस और स्ट्रेन का कर्व बनाना चालू किया मैंने। धीरे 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 जैसे जैसे मैं यहां पर क्या करता हूं, स्ट्रेस इंक्रीज करता हूं, तो मेरा स्ट्रेन भी क्या होने लगता है, इंक्रीज होने लगता है। और इनिशियली आप जानते हैं कि मान के चलो मेरे पास यहां पर मिला है पॉइंट पी, ये पॉइंट ओ मान लीजिए, ये पॉइंट पी एक ऐसा पॉइंट है जहां तक आपका जो स्ट्रेस वर्सेस स्ट्रेन का ग्राफ है, it is a straight line graph. ये कैसा ग्राफ है, पॉइंट पी तक स्ट्रेस वर्सेस स्ट्रेन का ग्राफ एक स्ट्रेट लाइन ग्राफ है। और यदि ये स्ट्रेट लाइन ग्राफ है, इसका मतलब यहां पर आपका हुक्स लॉ फॉलो हो रहा है। कौन सा लॉ? हुक्स लॉ यहां पर फॉलो हो रहा है। मतलब मैं कह सकता हूं कि up to the point P, Up to the point P, up to the point P, stress is directly proportional to strain. इसका मतलब है कि भैया यहां तक हुक्स लॉ फॉलो हो रहा है, हुक्स लॉ इज ओबेड। चलो ठीक है, यहां तक की कहानी आप लोगों को सुंदर सी प्यारी सी लगी होगी और समझ में भी आई होगी। अब मैं क्या करता हूं, देखो स्ट्रेस वर्सेस strain curve में पी पॉइंट तक पहुंच गया। अब मैं फर्दर फिर से लोड को क्या करता हूं, इंक्रीज करता हूं, थोड़ा सा लोड को क्या करने लगता हूं, इंक्रीज करने लगता हूं। और इंक्रीज करते करते हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और हमें एक पॉइंट मिलता है, जिस पॉइंट को मैं नाम दे देता हूं यहां पर ई पॉइंट। ठीक है, अब ये ई पॉइंट कौन सा पॉइंट है, है तो इसी के साथ में चला है। तो हम लोग देखते हैं कि ई तक भी आपको जो लाइन है वो आपको एक स्ट्रेट लाइन मिल रही है। क्या मिल रही है? स्ट्रेट लाइन मिल रही है। और ई से आगे ई वो पॉइंट मिलता है जहां से आगे जो आपका ग्राफ है वो आपका स्ट्रेन एक्सिस की तरफ झुकने लगता है। ध्यान से सुनो मैं क्या बोल रहा हूं चीजों को, कि भैया पॉइंट ई तक भी आपका हुक्स लॉ फॉलो हो रहा है, ऐसा नहीं कि पॉइंट पी तक हो रहा है, पॉइंट ई तक भी हो रहा है, लेकिन पॉइंट ई पर एक ऐसी सिचुएशन बनती है कि यहां से आगे जो है वो आपका जो ग्राफ है वो स्ट्रेन एक्सिस की तरफ थोड़ा सा झुकने लगता है। ठीक है, स्ट्रेन एक्सिस की तरफ थोड़ा सा झुकाव उसमें बढ़ता है, स्ट्रेन एक्सिस की तरफ झुकाव उसमें थोड़ा सा बढ़ता है और आपको एक पॉइंट मिल जाता है जिसे हम लोग कहते हैं ई डैश, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, ई डैश। अब देखो जैसे ही मुझे ऐसा प्रतीत हुआ कि मेरा ग्राफ स्ट्रेन एक्सिस की तरफ ज्यादा झुक रहा है, मतलब देखो पहले तो मुझे कैसा चल रहा था, पहले मुझे स्ट्रेट लाइन चल रहा था, मैं ठीक था, खुश था, पॉइंट पी तक तो था ही था, लेकिन मैं थोड़ा सा और बढ़ाते गया बढ़ाते गया तो मुझे एक पॉइंट ऐसा मिलने लगा कि यहां से आगे मैं ऑब्जर्व कर रहा हूं। देखो पी तक तो सिंपल है, पी तक कोई इश्यू नहीं है, पी से आगे ई तक ये छोटा सा स्ट्रेस बढ़ाने के पश्चात आने वाला पॉइंट है जिसे हम लोग इलास्टिक लिमिट कहते हैं, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, इलास्टिक लिमिट कहते हैं। ई को क्या कहेंगे बेटा, ई को हम लोग कहने वाले हैं इलास्टिक लिमिट। अब कई लोग सोच रहे होंगे फिर पी को क्या कहेंगे, पी कोई नहीं है, पी तो जनरल पॉइंट है, कहीं पे भी बना सकता था। लेकिन हाँ, अब मुझे एक इलास्टिक लिमिट का एक आइडिया हो गया। अब इलास्टिक लिमिट क्या होती है, तो इसे हम लोग आगे मैं एक एक करके डेफिनेशन फिर से बता दूंगा, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं। वैसे इलास्टिक लिमिट क्या होता है, the maximum stress to which a body can be subjected is called as is called as elastic limit. और उसमें एक कंडीशन होती है विदाउट परमानेंट डिफॉर्मेशन। बात ठीक है, विदाउट परमानेंट, मैं लिख दूँगा, टेंशन मत लो। तो अब यहाँ पर क्या हुआ, ये वो पॉइंट आ गया जहाँ पर मुझे समझ में आ रहा है कि इससे ज्यादा स्ट्रेस यदि मैं अप्लाई कर रहा हूँ, मतलब लोड लगा रहा हूँ, तो ये जो ग्राफ है वो स्ट्रेन वाली एक्सिस की तरफ झुकने लग गया और झुकते झुकते हम लोग पहुँच गए बेटा पॉइंट ई डैश पे। तो अब मैंने क्या किया, मुझे ऐसा जब प्रतीत हुआ तो मैंने लोड को रिमूव करना चालू किया। मैंने क्या किया, लोड को रिमूव करना चालू किया। सर क्या इससे पहले आपने लोड को रिमूव करके नहीं देखा था? मैंने करके देखा था, जो करके देखूँ तो उसी लाइन पर मैं पहले चल रहा था, लेकिन अब यहाँ पर पहुँच के जब मैं करके देखता हूँ तो मुझे क्या मिलता है कि इस वायर में परमानेंट क्या हो चुका है, डिफॉर्मेशन हो चुका है, और यहाँ पर मुझे एक पॉइंट एस मिल जाता है। ठीक है, ओ से चला पी, पी से ई, ई से ई डैश, यहाँ पर मुझे एस मिलता है और इस एस को हम लोग बोलते हैं permanent set point. Permanent set point ये बेसिकली किस चीज को रिप्रेजेंट कर रहा है कि जब आपने स्ट्रेस को इलास्टिक लिमिट से आगे बढ़ाया, देखो जब आपने स्ट्रेस को इलास्टिक लिमिट से आगे बढ़ाया तो उसके बाद उस वायर में, जो मेटल की वायर थी उसमें एक परमानेंट डिफॉर्मेशन रह जाता है। मतलब यदि अब आप लोड को रिमूव भी करोगे तो भी कुछ ना कुछ क्या है, स्ट्रेन इसके अंदर अभी प्रेजेंट है। ठीक है, तो एस पर पहुँच गए। अब एस के बाद में मैं क्या करूँगा, फिर से, फिर से मैं यहाँ पर लोड को इंक्रीज करूँगा। फिर से मैं क्या करूँगा, लोड को इंक्रीज करूँगा, और जब इस बार लोड को इंक्रीज करूँगा तो मैं वापस से कहाँ पहुंचूँगा, ई डैश पर पहुंचूँगा। कहाँ पहुंचूँगा, ई डैश पर पहुंचूँगा। यस और नो। अब यहाँ पर एक पॉइंट होना चाहिए, देखो इस पॉइंट को समझिए, ई से लेकर के ई डैश के बीच में क्या हो रहा है। थोड़ा सा ऊपर बना रहा हूँ लाइन को जिससे आप समझ पाए। वैसे तो ये वाली जो लाइन है थोड़ी सी ऊपर बनाई है मैंने। मैंने क्या बोला, देखो इस वाले सेगमेंट के अंदर मैं for small increment of stress more strain is produced, more strain is produced. बात समझ में आ रही है? छोटे से कम स्ट्रेस के लिए भी क्या हो रही है, ज्यादा स्ट्रेन प्रोड्यूस हो रही है, तभी तो आपका ग्राफ क्या हुआ, स्ट्रेन वाली एक्सिस की तरफ झुकने लग गया है। ठीक है, यस और नो, क्या ये बात समझ में आ गई? चलो अब हम लोग क्या करते हैं, जब एस पर थे तो एस से वापस से हम लोगों ने लोड को बढ़ाना चालू किया, बढ़ाना चालू किया, बढ़ाना चालू किया। हम लोग पहुँचेंगे ई डैश की तरफ, और ई डैश अब देखो सिंस अब आपको पता लग गया है कि ये जो ग्राफ है वो स्ट्रेन एक्सिस की तरफ ज्यादा झुक रहा है, थोड़े से स्ट्रेस पर भी स्ट्रेन आपको ज्यादा मिलने लग गया है, और यहाँ पर आपको एक पॉइंट मिल जाता है जिसे हम लोग नाम देते हैं वाईपी, और वाईपी को बोला जाता है यील्ड पॉइंट। क्या है?
यील्ड पॉइंट। अब ये यील्ड पॉइंट क्या होता है? ये यील्ड पॉइंट एक ऐसा पॉइंट है बेटा जहां पर आपका जो तार है, आपका जो वायर है, वो बेटा इंक्रीज होने लगता है without even increasing the stress. मतलब अब आप स्ट्रेस को नहीं बढ़ा रहे हो, लेकिन फिर भी क्या आ रहा है, स्ट्रेन इसके अंदर में मिल रहा है। फिर भी इसके अंदर में क्या मिलने लग गया है, स्ट्रेन मिलने लग गया है। तो इसे हम लोग बोलेंगे यील्ड पॉइंट। इसे हम लोग क्या बोलेंगे, यील्ड पॉइंट। और जब यील्ड पॉइंट आपको मिल जाता है तो बेसिकली अब थोड़ा सा ग्राफ हमारा टेढ़ा तो बनेगा ही, एकदम सीधा तो मैं नहीं बना पाऊंगा। ये वो पॉइंट होता है जहां पर आपका जो टेंजेंट है, जहां पर आपका टेंजेंट जो है is tangent is parallel to, tangent is parallel to strain axis. ये छोटे-छोटे से क्वेश्चन है जो आपको पूछे जा सकते हैं। Yield point, stress strain curve पर यील्ड पॉइंट वो पॉइंट होता है जहां पर ड्रॉ किया गया टेंजेंट स्ट्रेन एक्सिस के क्या होता है, पैरेलल होता है। और जब ये यील्ड पॉइंट आ जाता है तो हम लोग कहते हैं कि wire starts flowing by itself, wire starts flowing, wire जो है वो आपका क्या होता है, आ, फ्लो करने लग जाता है। अब यहां पर हम लोग क्या करते हैं, यहां पर इसके आगे जब मैं बढ़ता हूं ना तो हमें कुछ ऐसी सिचुएशन निकल के आती है कि ये ग्राफ फिर ऊपर चलता है, ये ग्राफ फिर ऊपर की तरफ चलता है और वहां से वापस यहां तक चलता है और उसके आगे ये ग्राफ वापस से लौट के नीचे आता है। ठीक है, ये हमारा एन पॉइंट है और ये हमारा बी पॉइंट है। ये क्या है, एन पॉइंट है और ये है बी पॉइंट। तो एन पॉइंट और बी पॉइंट में क्या है, तो एन जो होता है वो आपका ब्रेकिंग स्ट्रेस को बताता है। किसके बारे में बतलाता है, ब्रेकिंग स्ट्रेस के बारे में बतलाता है। और ये आपके पंक्चर को बतलाता है। पंक्चर का मतलब समझ में आ रहा है, वो नहीं जो टायर में पंक्चर हो रहा है, या हम लोग इसे ब्रेकिंग पॉइंट भी बोल देते हैं। पंक्चर नहीं समझ में आ रहा तो ब्रेकिंग पॉइंट बोल लीजिए। मतलब क्या है सर, ये वाले दो पॉइंट लास्ट में समझ में नहीं आए। बेसिकली क्या है, आपने यदि डायग्राम को ध्यान से देखा होगा जो मैंने वीडियो में समझाया था, तो उसमें क्या हुआ था कि आपने देखा था कि वायर जो है ना वो ऐसे शेप में होने लग गई थी, होने लग गई थी क्या, यस और नो। तो मतलब ओवरऑल जो स्ट्रेस है, पूरा का पूरा स्ट्रेस एक जगह पर इकट्ठा होने लगता है और एक पॉइंट पर आपकी जो रेडियस है वो डिक्रीज होने लगती है और सारा का सारा स्ट्रेस एक पॉइंट पर आने लगता है और जितना मैक्सिमम पॉसिबल स्ट्रेस है वो सब यहां पर आने लग जाता है। और ये यहां पर उसकी लिमिट होती है जिसे हम लोग कहते हैं ब्रेकिंग स्ट्रेस। मतलब जितनी वायर की सहन करने की कैपेबिलिटी उतना वो सहन करता है और वहां तक पहुंचता है। और उसके बाद में फिर आपका स्ट्रेस डिक्रीज होने लगेगा, लेकिन स्ट्रेन बढ़ेगा और स्ट्रेन बढ़ेगा और वो वायर जो है वो वहां से टूट जाएगी। जो वायर है वो वहां से क्या हो जाएगी, टूट जाएगी। बेसिकली इसको हम लोग कहते हैं फॉर्मेशन ऑफ नेक, इसलिए उसको एन पॉइंट से रिप्रेजेंट करते हैं। इसको हम लोग क्या करते हैं, एन पॉइंट से रिप्रेजेंट करते हैं, क्योंकि यहां पर नेक फॉर्मेशन होता है। नेक का मतलब समझ में आता है गर्दन, वो वाला नेक है, इसलिए एन है यहां पर। क्या ये ग्राफ आपको समझ में आया? यस और नो? श्योर है, क्लियर? क्या मैं फिर से एक बार और बता दूं इसको, क्योंकि देखो आज के लेक्चर में कोई ज्यादा टॉपिक है नहीं, ये टॉपिक है, उसके बाद में stress strain energy का, आ, का पॉइंट है, उसके बाद में हमको शैगिंग के फॉर्मूले देख लेंगे और कहानी खत्म हो जाएगी, चैप्टर फिनिश हो जाएगा आपका। तो आज का लेक्चर छोटा ही है और चैप्टर फिनिश हो जाएगा, ठीक है। सो फिर से देखते हैं हम लोगों ने क्या किया। हम लोगों ने दो स्टील की आइडेंटिकल वायर ली, उसमें से एक पे पहले हम लोग एक्सपेरिमेंट करके देख रहे हैं। क्या एक्सपेरिमेंट करके देख रहे हैं, हम लोग धीरे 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 से लोड लगा रहे हैं, धीरे धीरे इंक्रीजिंग स्टेप्स में जब हम लोग लोड लगा रहे हैं तो उसके बाद में हो क्या रहा है, वो वायर एक पर्टिकुलर पॉइंट पर आने के पश्चात टूट जा रही है। तो मुझे एक आइडिया लग गया कि वायर कहां पर टूटती है। अब मैंने दूसरी वायर लगा ली, दूसरी वायर में मैं क्या कर रहा हूं, धीरे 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 लोड इंक्रीज कर रहा हूं, धीरे धीरे लोड इंक्रीज कर रहा हूं, तो वायर में स्ट्रेन आ रहा है। मैं पॉइंट पी तक गया, वापस लौट के आ गया, मुझे सेम ग्राफ मिलता है। मतलब मैं कह सकता हूं यहां पर अप टू पॉइंट पी आपका जो हुक्स लॉ है वो ओबे हुआ है, हुक्स लॉ का पालन हुआ है। फिर मैं थोड़ा सा आगे और बढ़ता हूं ई पॉइंट तक। अब ई पॉइंट के आगे, ई पॉइंट वो पॉइंट है जो इलास्टिक लिमिट को रिप्रेजेंट करता है, और इलास्टिक लिमिट का मतलब यह है कि इलास्टिक लिमिट वो पॉइंट होती है, वो पॉइंट होता है stress strain curve पे जहां तक आप मैक्सिमम स्ट्रेस प्रोवाइड कर सकते हो किसी भी बॉडी को विदाउट एनी परमानेंट डिफॉर्मेशन। जब ई पॉइंट आपकी जो मैक्सिमम इलास्टिक लिमिट जो है वो अचीव हो जाती है, उसके बाद आपका जो ग्राफ है वो आपका स्ट्रेन एक्सिस की तरफ झुकने लगता है। और ऐसा जब हो रहा होता है तो उसमें क्या हो रहा होता है, ये कैसे समझ में आता है कि छोटे से स्ट्रेस के इंक्रीमेंट के लिए, छोटे से स्ट्रेस के इंक्रीमेंट के लिए आपको लार्ज स्ट्रेन मिलने लगता है। और जब ऐसे मिलने लगता है तो मुझे समझ में आना आना चाहिए कि भैया परमानेंट डिफॉर्मेशन वाली स्टेट आ चुकी है। तो यदि मैं वापस से लोड्स को रिमूव करता हूं तो मैं ई डैश से वापस लौट के एस पे पहुंचता हूं। एस पे पहुंचा हूं, इसका मतलब यह है कि वायर के अंदर में परमानेंट डिफॉर्मेशन आ चुका है। इस एस को हम लोग परमानेंट सेट पॉइंट बोलते हैं। ये परमानेंट सेट पॉइंट क्या बतलाता है, ये बतलाता है कि भैया वायर में आपका एक परमानेंट डिफॉर्मेशन रह चुका है, अब इसको हटाया नहीं जा सकता। ठीक है, वापस से हम लोगों ने लोड्स को डालना चालू किया, डालना चालू किया, डालना चालू किया और हम लोग ई डैश पर पहुंच गए। ई डैश के पश्चात में हम लोग पहुंच जाते हैं यील्ड पॉइंट पर। ठीक है, अब यील्ड पॉइंट क्या होता है कि मतलब जब ई डैश से आगे जब आप बढ़ रहे हो तो अब आप इवन दो विदाउट अप्लाइंग एनी स्ट्रेस फिर भी आपका स्ट्रेन बढ़ते हुए नजर आ रहा होता है, तो वो आपका होता है यील्ड पॉइंट। और यील्ड पॉइंट की खासियत ये है कि यहां पर आपका जब टेंजेंट ड्रॉ किया जाता है तो that is parallel to strain axis, तो ये हमें यील्ड पॉइंट के बारे में बतलाने लगता है। जब हम लोग यील्ड पॉइंट से आगे बढ़ते हैं तो यील्ड पॉइंट से आगे बढ़ने पर आपका ग्राफ जो है वो वापस अपवर्ड डायरेक्शन में चलता है। अपवर्ड डायरेक्शन में चल रहा है, इसका मतलब ये है कि स्ट्रेस और स्ट्रेन दोनों इंक्रीज हो रहे हैं। बेसिकली ये जो स्ट्रेस और स्ट्रेन इंक्रीज हो रहे हैं वो जा रहे हैं किधर, ब्रेकिंग स्ट्रेस की तरफ। मतलब आपका जो पूरा जो स्ट्रेस है वो एक पॉइंट पे कंफाइन होने लगता है और आपकी जो वायर है उस स्टेज में किसी एक पॉइंट पर फ्लो होना स्टार्ट करती है। मतलब लोकल लेवल पर आपका जो डायामीटर है या जो रेडियस है वो डिक्रीज होने लगता है। लोकल लेवल पर, लोकल लेवल का मतलब आपको समझ में आ रहा है, वो मैंने स्ट्रक्चर बनाया होगा ना, ऐसे ऐसे, तो देखो ऐसे वाला जो सिचुएशन बन रहा है, बात समझ में आ रही है। ये क्या हो रहा है, लोकल लेवल पर आपका स्ट्रेस इंक्रीज हो रहा है, रेडियस या डायामीटर क्या होने लग रही है, डिक्रीज होने लग रही है। और ये कहां तक होती है, up to the point N, जहां पर आपकी एक नेक जैसा स्ट्रक्चर बन जाता है। और एक बार यदि नेक फॉर्म हो चुकी है, एक बार यदि आपकी गर्दन फॉर्म हो चुकी है, तो उसके बाद में यदि आप स्ट्रेस को डिक्रीज भी कर लोगे, स्ट्रेस को क्या कर लोगे, डिक्रीज कर लोगे, मतलब आप लोड्स को हटा भी लोगे, तब भी लोड्स को हटाना भी आपने चालू कर दिया है, फिर भी आपका स्ट्रेन बढ़ते हुए चला जाता है। और at the end point B पर, जो पॉइंट बी लिखा है जिसे हम लोगों ने ब्रेकिंग पॉइंट बोला है, वायर आपकी टूट के दो टुकड़े हो चुके होते हैं। क्या ये बात समझ में आ गई? श्योर हैं? यस। सो यहां से आगे मैं कुछ पॉइंट्स आपको बता के दे रहा हूं, पॉइंट्स का मैं नाम लिख रहा हूं, आपको खुद से लिखना है उसका मीनिंग। पहला होता है limit of proportionality. Limit of proportionality, limit of proportionality का क्या मीनिंग है? लिमिट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी, प्रोपोर्शनैलिटी की लिमिट, प्रोपोर्शनैलिटी की लिमिट से क्या मतलब सोच सकते हो? हम लोग अभी स्ट्रेस वर्सेस स्ट्रेन ग्राफ देखे हैं, इसके अंदर में एक स्ट्रेट लाइन आती है जहां तक हुक्स का लॉ फॉलो होता है। तो लिमिट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी का मीनिंग है वो पॉइंट जिसके आगे स्ट्रेस और स्ट्रेन आपस में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नहीं है, that is called as limit of proportionality. क्या ये बात समझ में आई? The point beyond which, the point beyond which Hooke's law is no longer valid, the point beyond which Hooke's law is no longer valid, so उसे हम लोग कहते हैं लिमिट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी। दूसरा पॉइंट हमारे पास में जो आता है वो आता है आपका इलास्टिक लिमिट का। कौन सा आता है बेटा? इलास्टिक लिमिट का पॉइंट आता है। इलास्टिक लिमिट क्या होती है बेटा? Elastic limit, the maximum stress to which a body can be stretched, the maximum stress to which a body can be stretched without permanent deformation, without permanent deformation उसे हम लोग बॉडी की इलास्टिक लिमिट कहते हैं। क्या ये बात समझ में आ रही है? श्योर। तीसरा एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पर जो क्वेश्चन बना सकता है एग्जामिनर यदि चाहता है तो, वो है बेटा यील्ड पॉइंट। कौन सा है? यील्ड पॉइंट। यील्ड पॉइंट कौन सा होता है? याद करो, यील्ड पॉइंट वो पॉइंट होता है जहां पर yield point is that point where the strain increases even without increase in stress. Without stress को बढ़ाए बिना जहां पर आपका स्ट्रेन बढ़ता है, ध्यान दीजिए, स्ट्रेस को बढ़ाए बिना जहां स्ट्रेन बढ़ रहा है, तो वो जो हॉरिजॉन्टल लाइन बनने लगती है, जहां हम लोगों ने बोला था कि यदि मैं टेंजेंट ड्रॉ करता हूं तो tangent becomes parallel to the parallel to the strain axis, तो वो वाला जो पॉइंट है वो है आपका यील्ड पॉइंट। और लास्ट में जो मैं बात करना चाहूंगा वो है आपका ब्रेकिंग स्ट्रेस। कौन सा है? Breaking stress. Breaking stress, breaking stress क्या होता है? तो अब देखो जहां पर ब्रेकिंग की बात आ रही है, सो मैक्सिमम स्ट्रेस जो एक वायर सहन कर सकती है उसे कहते हैं ब्रेकिंग स्ट्रेस। अब देखो इन दोनों में फर्क है, इलास्टिक लिमिट में क्या है कि परमानेंट डिफॉर्मेशन नहीं होना चाहिए, लेकिन ब्रेकिंग स्ट्रेस में ऐसी कोई कंडीशन नहीं है, टूटने से जरा पहले तक की कहानी ब्रेकिंग स्ट्रेस में आती है, जबकि इलास्टिक लिमिट में क्या होता है कि परमानेंट डिफॉर्मेशन से पहले की कहानी इलास्टिक लिमिट के अंदर में आती है। तो ये छोटे-छोटे से डिफरेंसेस हैं जिनको आपको पकड़ के रखना है, भूलना नहीं है। क्या ये वाली बात आपको समझ में आ रही है या नहीं आ रही है? यस और नो। सो अब इसके आगे जो हम लोग पॉइंट पढ़ेंगे वो है आपका रिगार्डिंग, अ, Strain energy. लेकिन उससे पहले हम लोग क्या कर लेते हैं, एक बार फिर से चीजों को देख लेते हैं, ऑब्जर्व कर लेते हैं। देखो क्या किया था मैंने यहां पर, ये आपका वो वायर जिसकी कुछ तो भी एक लेंथ दे रखी है, फिर मैंने फोर्स अप्लाई किया, फोर्स अप्लाई करने से क्या हुआ, स्ट्रेस आया, स्ट्रेस आया मतलब स्ट्रेन आया, तो यह स्ट्रेस और स्ट्रेन आपस में एक दूसरे के प्रोपोर्शनल है। पी पॉइंट तक मैं पहुंच गया। अब देखो यहां पर क्या हो रहा है कि जब मैं यहां पर स्ट्रेस को रिमूव कर रहा हूं तो ये ग्राफ अब वापस चल रहा है, लेकिन वो दिखा नहीं सकते इसमें, है ना, तो मैंने दिखाया नहीं है, तो ये वापस चला गया। फिर से मैंने इसमें क्या किया, फोर्स को अप्लाई किया, फोर्स को अप्लाई किया तो मैं पहुंचूंगा एक इलास्टिक लिमिट तक पहुंच जाऊंगा। कहां तक पहुंच जाऊंगा बेटा, इलास्टिक लिमिट तक पहुंच जाऊंगा, जिसे पॉइंट ई से रिप्रेजेंट किया गया है।
इस इलास्टिक लिमिट के पश्चात जब मैं छोड़ देता हूं तो वापस से स्ट्रेस और स्ट्रेन तो आपस में प्रोपोर्शनल है ही है, तो वो वापस से अपनी ओरिजिनल लेंथ तक पहुंच जा रहा है। लेकिन मान के चलो अब मैं यदि फिर से स्ट्रेस अप्लाई करता हूं, फिर से फोर्स अप्लाई करता हूं, तो इस केस में क्या हो रहा है कि भैया आपकी अब एक इलास्टिक लिमिट अचीव हो चुकी है, तो उसके आगे जो है वो ग्राफ थोड़ा सा स्ट्रेन एक्सिस की तरफ मुड़ने लग जाता है और मुझे ई डैश पॉइंट मिलता है। ई डैश से जब मैं वापस लौट के आता हूं तो मुझे वायर में परमानेंट डिफॉर्मेशन मिल चुका है। अब देखो परमानेंट डिफॉर्मेशन आ चुका है। वापस से मैंने फोर्स अप्लाई किया, वापस से जब मैंने फोर्स अप्लाई किया तो मुझे यील्ड पॉइंट मिलता है, उसके बाद में आपका यील्ड पॉइंट मिलता है, उसके बाद में नेक फॉर्मेशन होता है। देखो ये नेक फॉर्मेशन होता है और उसके बाद में ये टूटती है। पहले नेक फॉर्मेशन होगा, उसके बाद में भले ही आप लोड को कम भी कर लोगे, लेकिन कम भी करने से कोई फर्क नहीं होगा क्योंकि अब वायर टूटने वाली है, मतलब टूट के ही रहेगी। ये है सिचुएशन पूरी जिसको हम लोगों ने यहां पर एक बार और देख लिया है। ठीक है, चलो सो अभी हम लोग बात करते हैं strain energy. Strain energy, strain energy के बारे में हम लोगों को यहां पर बात करनी है। Strain energy को कैसे समझते हैं? अब Strain energy को समझने के लिए जरूरी है कि हम लोग क्या करते हैं, हम लोग एक वायर लेते हैं जिसकी लेंथ एल ले लेते हैं और रेडियस स्मॉल आर ले लेते हैं और उसको हम लोग क्या कर लेते हैं, लटका लेते हैं। ठीक है, ये मेरे पास में एक वायर है जिसकी रेडियस स्मॉल आर है और इसकी जो लेंथ है बेटा वो कैपिटल एल है। वैसे मैं यहां पर आपको बता दूं कि हम लोग इसमें लेटरल, लेटरल स्ट्रेन को कंसीडर नहीं करने वाले हैं। क्या ये बात समझ में आ रही है? अब मैं क्या कर रहा हूं, मैं इस पर लगा रहा हूं, एक फोर्स अप्लाई कर रहा हूं। ये जो फोर्स है वो मैंने एफ अप्लाई किया, तो फोर्स एफ अप्लाई करने पर मुझे इतना मालूम है कि इसमें क्या आएगा, स्ट्रेन आएगा, इसकी लेंथ में परिवर्तन होगा। जब लेंथ में परिवर्तन हो रहा होगा तो उसके साथ में डायामीटर या रेडियस में भी परिवर्तन हो रहा होगा, लेकिन दैट पार्ट को हम, उस वाले पार्ट को हम लोगों को कंसीडर नहीं करना है, वो हमको यहां पर नहीं है। बेसिकली ये जो एफ हम लोग लगा रहे हैं वो एफ जो है वो एमजी के इक्विवेलेंट ही लगा रहे हैं, ऐसा हम लोग मान सकते हैं यदि हम लोग चाहते हैं तो। मतलब देखो इसको यदि खींचना है तो हम लोग क्या लगाएंगे, अच्छा ये वायर का मास एम नहीं है, ध्यान रखना, हम बाहर से एम मास लगाएंगे जिससे ये खींचेगी। अब मान के चलो F mass, sorry F force लगाने से ये जो वायर लंबी हो जाती है वो कुछ इतनी लंबी हो सकती है और ये आपका स्मॉल एल बन सकता है। ठीक है, बात समझ में आ गई। ये फोर्स आपका एफ लग ही रहा है अभी तक।
अब हम लोग आगे क्या बात करें, अब आगे बात करता हूं कि भैया ड्यूरिंग दिस प्रोसेस, अब ये जो मटेरियल है इस मटेरियल के लिए लेट से बेटा young's modulus है वाई, तो young's modulus कैसे लिखते हैं, तो हम लोग लिखते हैं यार young's modulus आएगा F upon A whole divided by small L by capital L, या फिर आप लिख सकते हैं F L upon small L A, ठीक है, ये तो हो ही सकता है। मैंने माना, मैंने माना कि किसी सिचुएशन पर, किसी सिचुएशन पर जब हम लोग ये फोर्स धीरे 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 अप्लाई कर रहे थे तो किसी सिचुएशन पर यहां से x नीचे जाता हूं, यहां से x नीचे जाता हूं, तो इस समय यहां पर फोर्स F है और इस स्मॉल फोर्स F के कारण यहां पर जो लेंथ में चेंज आ रहा है वो आ रहा है dx, ठीक है। बात समझ में आ रही है? मैंने क्या बोला समझ में आया? मैंने बोला कि लेट से F is the force, small f is the force which causing, which causing stretching of wire, stretching of wire by x. कितने से बेटा? X से। फोर्स कौन सा लिया है? स्मॉल f। तो जरा यहां पर देखिए, यदि मैं स्मॉल f की वैल्यू लिखना चाहूंगा तो क्या मैं स्मॉल f की वैल्यू लिख सकता हूं? Y A X upon capital L। देखो भाई ये कैपिटल एफ तक नहीं पहुंचा है भाई, धीरे धीरे हो रहा होगा ना, एक साथ तो नहीं करते। हम लोगों ने अभी देखा है लोडिंग कैसे करते हैं, धीरे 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 हम लोग क्या लगाते हैं उसमें, धीरे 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 क्या लगाते हैं उसमें, स्ट्रेस को इंक्रीज करते हैं। स्ट्रेस को इंक्रीज करने के लिए धीरे धीरे स्टेप्स में कैसे करते हैं, लोड इंक्रीज करते हैं। तो उसी प्रकार से उस दरमियान हम लोग स्मॉल एफ फोर्स और एक्स स्ट्रेचिंग की या एक्सपांशन की हम लोग बात कर रहे हैं। मैंने माना कि भैया यहां पर जब इस एक्स तक पहुंच चुका हूं तो इस एक्स से इस छोटे से डीएक्स में जो डिस्प्लेसमेंट हम लोग इसमें लेके आ रहे हैं उसमें हम लोगों ने एक small amount of work done किया है, let's say, let's say it is your dW। तो आप कह सकते हो कि dW will be equals to F dot dx। इस फोर्स F ने छोटा सा डिस्प्लेसमेंट आपको प्रोवाइड कर दिया है और वो है आपका dx। क्लियर? चलो, सो अब हम लोग यदि बात करते हैं टोटल वर्क डन की, so total work done can be written as integration dW, जो आपको जीरो से लेकर के एल तक का क्या प्रोवाइड कर रहा है, एक्सटेंशन प्रोवाइड कर रहा है। देखो ये ओरिजिनल लेंथ ही यहां तक की, यहां से लेकर के ये एल प्रोड्यूस हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो उसमें पूरा वर्क डन डब्ल्यू होगा, तो पूरा वर्क डन डब्ल्यू होगा, तो मैंने वो लिख दिया। तो बस अब मुझे इसको सॉल्व करना है, तो जीरो से लेकर के स्मॉल एल तक एफ की वैल्यू क्या आई थी, Y A X upon L, और ये आ गया dx। चलो आगे बढ़ जाओ जरा इसको सॉल्व करने के लिए, कांस्टेंट चीजों को बाहर निकाल दीजिए। तो अब देखो वास्तविकता में देखा जाए तो एरिया भी कांस्टेंट नहीं है, लेकिन हम लोग यहां पर मान के चलते हैं कि एरिया कांस्टेंट है। So Y A upon L integration zero से L x dot d x, इसका इंटीग्रेशन जरा सॉल्व कर लेना बेटा, आपको मिलेगा W बराबर Y A upon capital L x square by two zero से लेकर के L तक। आगे यदि मैं बढ़ता हूं तो W बराबर आएगा Y A upon capital L और साथ में आप इसे L स्क्वायर बाई टू लिख सकते हो, ठीक है। अब इसके आगे जो है वो सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूला, जो भी फॉर्मूले हैं उनका क्या है, उनका एडजस्टमेंट है। जैसे मैं लिख सकता हूं W बराबर half into Y A small L upon capital L into small L, ठीक है, ऐसे लिख सकता हूं क्या? चलो यदि मैं इसको ऐसे लिख देता हूं तो मुझे एक बात बताइए, ये चीज जो बन रही है वो क्या बन रही होगी? Y A small L upon capital L, Y A small L upon capital L क्या बनेगा? तो इसके लिए आपको यहां जाना पड़ेगा। तो देखो क्या ये F बराबर Y A small L upon capital L नहीं है? देखो यहां पर तो F का मतलब क्या है, फोर्स, फोर्स का मतलब क्या है, लोड, और स्मॉल एल का मतलब एक्सटेंशन। तो बेटा ये जो वर्क डन आ रहा है ये basically half into load into extension के बराबर भी आ रहा है। अब कई लोग बोलेंगे सर आपने तो हेडिंग डाली थी strain energy, फिर ये, अ, वर्क डन क्यों निकाल रहे हो? बेसिकली ये जो वर्क डन है that work done will be stored in the form of energy, और उसी को हम लोग क्या कहेंगे, strain energy कहेंगे। मतलब कहानी सिंपल है कि आपका जो strain energy बन रहा है, strain energy बन रहा है वो आपका half into load into extension के बराबर ही बन रहा है, कुछ भी नया नहीं किया गया है। यस और नो। अब ये strain energy के आगे यदि मैं चलता हूं तो बहुत सारे अलग-अलग फॉर्मूले, अब यहां से आगे आप छोटे-छोटे से फॉर्मूले डिराइव कर सकते हो। कैसे डिराइव कर सकते हो उसको जरा आप सीखिए। तो भैया देखो, पहली बात तो ये strain energy को मान चलो मैंने ई से लिखा है तो ये है हाफ, और ये था Y A small L upon capital L into small L, ठीक है। अब यहां पर यदि मैं ध्यान से कुछ देखने की कोशिश, देखो जब तक कुछ आप देखोगे नहीं तब तक आपको कुछ भी पता नहीं चलेगा। मतलब क्या है सर जी, कई लोग तो इसी में, इसी, इसी उधेड़बुन में लगे, इसका मतलब क्या है। देखो हम लोग क्या करते हैं, आ, यदि मैं एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम की बात करूं Energy per unit volume. अच्छा, ये कौन सी एनर्जी की बात चल रही है? Strain energy per unit की बात करता हूं, तो मुझे बताओ मैं फॉर्मूला कैसे लिखूंगा? How will I write the formula? तो भैया सिंपल सी बात है, आप लिखोगे एनर्जी अपॉन वॉल्यूम। क्या लिखोगे? एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम का मतलब क्या? Strain energy divide by volume. इसके अलावा और तो कुछ मतलब है नहीं, है क्या? नहीं। तो आप इसे लिख सकते हो हाफ लोड मतलब एफ और एक्सटेंशन मतलब स्मॉल एल अपॉन वॉल्यूम, तो वॉल्यूम आ जाएगा A into capital L, L into A into capital L. क्यों? वॉल्यूम ऑफ द वायर, तो वॉल्यूम ऑफ द वायर क्या था? ए इंटू कैपिटल एल था। अच्छा एक बात देखिए, क्या यहां से आप इसे ऐसे नहीं लिख सकते हो कि एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम बराबर half into F upon A मतलब स्ट्रेस और into small L upon capital L मतलब स्ट्रेन। बोलो लिख सकते हो या नहीं लिख सकते हो? So strain energy per unit volume का एक और फॉर्मूला हो गया, half stress into strain, half stress into strain हो गया। अब यहां पर फॉर्मूलेज के अलग-अलग प्रकार आएंगे, कैसे कि भैया y बराबर होता है स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन, तो मैं यहां से स्ट्रेस को लिख सकता हूं y इंटू स्ट्रेन। तो आपके पास में एनर्जी पर यूनिट का फॉर्मूला एक और आ सकता है, हाफ इंटू y इंटू, देखो स्ट्रेस की जगह क्या आएगा, y इंटू स्ट्रेन, तो y तो मैंने लिख दिया और यहां पर आ जाएगा स्ट्रेन का स्क्वायर। बोलो सही है क्या? एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम की बात चल रही है, इस बात को ध्यान रखना, गलती से भी गलत मत सोच लेना। अब देखो जैसे मैंने स्ट्रेस को रिप्लेस किया, मैं स्ट्रेन को यदि रिप्लेस करता हूं तो बेटा स्ट्रेन को लिख सकता हूं मैं स्ट्रेस अपॉन वाई। तो इसका मतलब यह है कि एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम का एक फॉर्मूला जब मैं बनाऊंगा तो मैं बना सकता हूं स्ट्रेस का square upon two Y, two Y that is Young's modulus. तो ये अलग-अलग तरीके के छोटे-छोटे से फॉर्मूले बनते हैं जो आपको कभी भी काम आ सकते हैं, ठीक है। स्ट्रेस का स्क्वायर अपॉन टू वाई, है ना, क्लियर, श्योर, ओके। नाउ ये यहां पर आपका एक टॉपिक खत्म होता है। इसके आगे एक छोटा सा पॉइंट है और वो है बेटा आपका regarding sagging. Regarding what? Sagging या डिप्रेशन जिसे हम लोग बोलते हैं, सैगिंग या फिर डिप्रेशन बोलते हैं। और इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है। सैगिंग इन द बीन केस या डिप्रेशन के बारे में जब मैं बात करता हूं तो इसमें आपको एक फॉर्मूला याद रखना होता है, सैगिंग और डिप्रेशन। सैगिंग और डिप्रेशन, ये सैगिंग और डिप्रेशन है क्या चीज? जैसे मैं आपसे एक सिंपल सी बात करता हूं, मान के चलिए आपके पास में ये समझ में आया? ये क्या बना दिया है मैंने, ये एक पट्टी जैसी बना दी है लंबी सी। मैंने क्या बना दी है, एक लंबी सी पट्टी बना दी है, जिसमें मैं कह सकता हूं कि लेट से इसकी जो लेंथ है वो एल है। लेंथ कितनी है, एल है। ये बड़ी सी पट्टी है, जैसे आपने पुराने जमाने के जिनके लकड़ियों के घर जिन्होंने देखे होंगे उनको उस चीज का आइडिया होगा कि किस प्रकार की पट्टी ये होती है। मतलब देखो ऐसे मान चलो ऐसी पट्टी है, ठीक है। अब इस ऐसी पट्टी के अंदर में ऐसे बी इसकी चौड़ाई है, तो अब देखो यहां पर आपको ऐसे ऊंची दिख रही होगी, लेकिन वास्तविकता में इसको ऐसे मान लीजिए कि भैया ये वाली जो है वो बी है, या यहां पर मान लीजिए ये इसकी विड्थ है बी, और ये जो है वो उसकी डेप्थ है। ये क्या है, इसकी डेप्थ है। तो डेप्थ कम होती है अमूमन, जैसे लकड़ी का पट्टा जिस पर आपके पुराने बड़े-बड़े खा डब्बे रखे होंगे घरों में, देखे होंगे, जिनके पुराने घर है उनको उनके इसके बारे में जरा सा आइडिया होगा। सो, अब यदि इससे, यदि इससे मैं क्या करता हूं, मान के चलो इसके लिए, इसके लिए कुछ young's modulus है वाई, और मान के चलो मैं यहां पर एक क्या कर देता हूं, एक वेट लटका देता हूं डब्ल्यू। वेट क्या लटका देता हूं, डब्ल्यू। तो जाहिर सी बात है ये किसी ना किसी सपोर्ट पर लटकी होगी, ऐसे तो है नहीं कि हवे में लटक रही है। अच्छा, आपके घर की पट्टियां हवे में लटकी होती है क्या? ऐसा तो नहीं होता ना। तो आपने देखा होगा एक बैंडिंग बन जाती है, क्या हो जाती है, बैंड हो जाता है, ऐसा टेढ़ा सा स्ट्रक्चर हो जाता है। इसको हम लोग अगले पेज पर लेके आ रहा हूं। एक सिंपल सी बात है, ये आपकी स्ट्रेट लाइन की ये थी जिसकी लेंथ क्या थी, एल थी, यस ओके, इसकी विड्थ बी थी और डेप्थ डी थी। तो और इसको कहीं ना कहीं दो सपोर्ट्स पर रखा होगा। अब कहीं पर भी हो सकते हैं, एकदम कॉर्नर पर भी हो सकते हैं, लेकिन जनरली थोड़ा सा अंदर होते हैं। तो जहां पर दो सपोर्ट लग रहे हैं, यदि मान चलो मैं सपोर्ट यहां लिए हैं तो आपको इस लेंथ को भी यहीं से कंसीडर करना होता है, लेकिन अमूमन वो ऐसा कुछ कंफ्यूजन देते नहीं है। अमूमन ये देखा गया है कि ऐसा कंफ्यूजन वो देते नहीं है। अब यहां पर यदि मैं इस पर क्या लटका दूं, एक डब्ल्यू वेट लटका देता हूं, तो मैं क्या पाता हूं कि समय गुजरने के पश्चात ये जो है इसमें ऐसा बेंडिंग सा आ जाता है। इसमें क्या आ जाता है, ऐसे ये बैंड हो जाती है, और ये जो बैंड हो जाती है तो इसके कारण इसे हम लोग क्या कहते हैं, सैगिंग कहते हैं। इसे क्या कहते हैं, सैगिंग कहते हैं, या फिर इसे एक और नाम दिया गया है डिप्रेशन। क्या नाम दिया गया है, डिप्रेशन, जिसे हम लोग डेल्टा से क्या करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं। और ये जो डिप्रेशन होता है इसका जो फॉर्मूला होता है वो आपका W L cube upon four Y, four Y B D cube, ये फॉर्मूला होता है। ठीक है, ये आपको डायरेक्टली याद रखना है। हालांकि इस पे कभी सवाल पूछे नहीं गए हैं, लेकिन भूले भटके आपको आ जाए तो पता हो डब्ल्यू क्या है, वो वेट जो लटकाया गया है, एल क्या है, length of the beam, generally वो सपोर्ट से ली जाती है, वाई young's modulus, बी क्या है, विड्थ है, और डी क्या है, डेप्थ है। ये डी क्या है, डेप्थ है। तो कभी देखो इसके लिए यदि शैगिंग को कम करना है, ध्यान से देखिए, यदि आपको शैगिंग को कम करना है तो यदि डी इंक्रीज होता है तो आपका शैगिंग क्या होता है, डिक्रीज होता है। इसलिए आपने कभी देखा होगा जो गर्डर लगाते, गर्डर बोलते हैं, क्या बोलते हैं, वो लोहे का एल एंगल का शेप, जैसे पटरी का शेप कैसे होता है वैसे ही जब हैवी लोड के लिए उस आई जैसा शेप लेते हैं हम लोग, तो वो आई जैसा जो शेप है उसके आई का ये वाला जो पार्ट है उसको बढ़ा देते हैं। ऐसा बढ़ाने से क्या हो जाता है, शैगिंग कम होती है। सोच लीजिए, विड्थ कम रखने से भी शैगिंग कम होती है और लेंथ बढ़ने से शैगिंग बढ़ती है। तो जितनी ज्यादा लेंथ होगी उतनी ही ज्यादा क्या होगी, शैगिंग होगी। ये बात समझ में आ गई। ये छोटे छोटे से पॉइंट्स होते हैं जिस पर सवाल देखो बना सकता है, जनरली पूछे तो नहीं गए, लेकिन फिर भी आपको पता हो तो कोई बुराई तो नहीं है। मान के चलो आप कलर कौन सा ले लिया, चला ही नहीं, कलर तो रेड लिया, हाँ। और मान के चलो आपके पास में सर्कुलर बीम हो, कैसी बीम हो, सर्कुलर बीम हो, तो इसमें बेटा आपको लेंथ तो एल होगी ही होगी, लेकिन इसमें आपको एक रेडियस के बारे में भी सोचना पड़ेगा। और जैसे ही आप रेडियस के बारे में सोचोगे तो यहां पर अब आपको विड्थ और हाइट के बारे में नहीं सोचना है, सिर्फ लेंथ एल और रेडियस आर के बारे में सोचना है। और उस केस में जो सैगिंग आएगी वो लिखी जाएगी। देखो ऊपर में तो कोई चेंज नहीं है, डब्ल्यू एल क्यू, ऊपर में कोई परिवर्तन नहीं है, डब्ल्यू एल क्यू ही रहेगा, लेकिन नीचे जो है वो formula 12 pi R to the power 4 Y will be the formula. देखो मैं आपको पहले से ही क्लियर कर रहा हूं कि भैया इस पर सवाल पूछे नहीं गए हैं।
99.99% सवाल तो इस पे नहीं पूछे गए, ना ही इस पे आने की संभावना है, लेकिन 0.01% कह नहीं सकते, इसलिए आपको पता होना चाहिए। तो जितना young's modulus बढ़ेगा उतनी सैगिंग क्या होगी, डिक्रीज होगी। तो young's modulus ज्यादा होना चाहिए ताकि सैगिंग कम हो या डिप्रेशन कम हो। बात समझ में आ रही है? Are you getting my point, yes और नो? हाँ, ऐसे टाइप के सवाल बन सकते हैं। अब रही बात 0.01% की, तो 0.01% की गा-, गारंटी तो डेटॉल भी नहीं लेता, वो भी वही बोलता है 99.9% कीटाणुओं को मारे, 0.1% तो वहां भी रह गए। तो यहां पर भी वही स्कोप है, बस उससे ज्यादा कोई स्कोप नहीं है इन टॉपिक में से आज के जो हैं उसमें सवाल आने के। हाँ, अब जो स्ट्रेस और, अ, Strain energy पे जो हमने चर्चा करी थी, वहां पर आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड सवाल मिल सकते हैं। एनर्जी वगैरह, कितनी एनर्जी स्टोर हो रही है, energy store per unit volume के सवाल हो सकते हैं, तो उससे रिलेटेड सिंपल से सवाल होते हैं, फॉर्मूला बेस्ड सवाल होते हैं। उन्हें यदि मैं नहीं भी करवाता हूं तो कोई ज्यादा परेशानी वाली बात नहीं होगी, आपको उन्हें बस एक बार गो थ्रू करने की जरूरत है। क्या ये बात समझ में आ रही है? श्योर है? क्योंकि मैंने ऑलरेडी एक पूरे लेक्चर में काफी अलग-अलग वैरायटी के सवाल करवा दिए, एक्सेप्ट that, आ, ये क्या बोलते हैं Stress strain energy वाले सवालों को छोड़कर। ठीक है, अब मैं सवाल कोई ले भी लेता हूं तो उसका डेटा सॉल्व करने में थोड़ी सी परेशानी हो जाती है, तो इसके लिए हम लोग ज्यादा ये नहीं कर रहे हैं। मान चलो हमारे पास में क्वेश्चन का डेटा ले लेता हूं, मैं सीधा क्वेश्चन का डेटा ले रहा हूं। मान के चलो हमारे पास में एक स्टील वायर है, एक स्टील वायर है, इसकी लेंथ जो है वो दे रखी है मान के चलो 3 मीटर। कितनी दे रखी है? 3 मीटर दे रखी है। एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन आपको दे रखा है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन आपको दे रखा है 2 मिलीमीटर स्क्वायर, 2 मिलीमीटर स्क्वायर दे रखा है, और is executed through 3 mm, इसमें लिखा गया है is executed through 3 mm, 3 millimetre का एग्जीक्यूशन किया गया। अब इसका मतलब आपको खुद से ही समझना पड़ेगा। यहां पर बोला गया है कि y जो है वो दिया गया है 20 into ten to the power ten. So आपको बताना है एनर्जी स्टोर्ड कितनी हो रही है, ये आपको बताना है। सिंपल सी बात है, आप फॉर्मूला अप्लाई करिए। सबसे पहले तो फॉर्मूला जब तक आप अप्लाई नहीं करेंगे तब तक आप कुछ भी कर नहीं सकते हैं। तो कैसे करेंगे? तो बेटा एनर्जी का जो फॉर्मूला आया था वो आया था half into load into extension. अब लोड तो दिया ही नहीं है, अब लोड नहीं दिया है तो उसके लिए भी आपको सॉल्यूशन पता है, Y A small L upon capital L into small L. क्या सारा डेटा आपके पास अवेलेबल है? खुद सोचो, सारा डेटा अवेलेबल है। कैसे? हाफ वाई दिया है 20 into ten to the power ten, area दिया है 2 मिलीमीटर स्क्वायर मतलब ten to the power minus six into small L कितना है 3 मिलीमीटर, तो ये 3 मिलीमीटर का भी फिर से स्क्वायर कर लो, क्यों? क्योंकि ये दो बार आता है। और नीचे कैपिटल एल कितना है 3 मीटर। ये पूरा डेटा आपके पास में हो गया है। Put the values and solve it, you will get your answer. और आंसर छोटा सा ही आएगा, कोई ज्यादा लंबा चौड़ा आंसर नहीं आता इन सवालों में, ठीक है। कैसे देखो क्या होगा ना, एक दो से तो एक दो कटेगा, एक तीन से एक तीन कटेगा, ten to the power minus six, ten to the power minus six, तो माइनस ट्वेल्व, तो बेटा यहां पर माइनस टू बचेगा। तो अब यहां पर देखो जीरोज कितनी बचा रखी है आप लोगों ने, उनको ले लीजिए। तो एक जीरो से एक जीरो को और कट दीजिए, माइनस वन, ठीक है। यहां पर अब कुछ भी नहीं बच रहा है, यहां दो बच रहा है, यहां पर तीन बच रहा है। Two into three into ten to the power minus one, मतलब answer is zero point six joule, that's it, खत्म। ये सवाल ऐसे सवाल होते हैं, कुछ भी नहीं है, बस फॉर्मूले के अंदर में आपको अरेंज करता, करते आना चाहिए, इससे ज्यादा कोई परेशानी नहीं होगी, ठीक है, श्योर। सो इसी के साथ हमारा एक और चैप्टर यहां पर समाप्त होता है जिसका नाम है मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड्स। ये सबसे छोटा सा चैप्टर है, इसमें से सवाल आने की उम्मीद बहुत ही कम है, लेकिन भूले भटके सवाल आ जाए तो गलत नहीं होना चाहिए, इतना ध्यान रखना है। सिंपल सा चैप्टर है, एक घंटे के अंदर में पूरा चैप्टर कवर हो जाता है यदि आप रिवीजन करने बैठोगे तो, ठीक है, श्योर है। सो बेटा आज के लिए यहां पर हम लोग रुकेंगे, उससे पहले लेकिन कुछ बातें बता दूं। जैसे मैं आपको बता दूं, जैसे कई बार है ना, आप जैसे सवालों को देख रहे होंगे तो उसमें बीच-बीच में कहीं आपको थर्मल स्ट्रेस वगैरह ऐसी चीजें आ सकती हैं। थर्मल स्ट्रेस वगैरह इनको देख के आपको डरना नहीं है, इतना ध्यान रखना है, क्योंकि थर्मल स्ट्रेस वगैरह से जो रिलेटेड चीजें हैं वो आपको देखने को मिलेगी कहां पर, थर्मल प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर के अंदर में। यदि हाँ आप चाहें तो आप कह सकते हैं कि भैया स्ट्रेस बराबर क्या होता है, स्ट्रेस बराबर young's modulus इंटू स्ट्रेन। अब स्ट्रेन का मतलब क्या होता है, चेंज इन लेंथ। तो आप वहां से फिर आप ले सकते हो एल टी बराबर एल नॉट वन प्लस का alpha delta, alpha delta theta. तो यहां से आप ले सकते हो L T minus L naught बराबर आ जाएगा L naught alpha into delta theta, और यहां से आप लिख सकते हो L T minus L naught upon L naught बराबर अल्फा इंटू डेल्टा थीटा। ये क्या कर दिया सर, तो मैं आपको बता रहा हूं कि ये आगे चल के देखो, ये बेसिकली क्या है, L zero is the length at zero degree Celsius, L T is length at T degree Celsius, ठीक है। तो ये एक फॉर्मूला है यहां पर, और अल्फा क्या है, coefficient of linear expansion. और ये बेसिकली डेल्टा थीटा की जगह मैं इसे टी लिखना ज्यादा पसंद करूंगा। तो टी क्या है यहां पर, टेम्परेचर है इन डिग्री सेल्सियस। तो ये रिलेशन है। तो यहां से आप दे सकते हो कि ये अल्फा डेल्टा थीटा है, तो इसे हम लोग कहते हैं क्या, स्ट्रेन कहेंगे। क्या कहेंगे, स्ट्रेन। और सिंस देखो ये क्या है, चेंज इन लेंथ। भैया L T minus L naught कैसे पता लगा चेंज इन लेंथ है, एल जीरो लेंथ है जीरो डिग्री है और एल टी लेंथ है टी डिग्री सेल्सियस। तो जब आप गर्म करते हो तो लेंथ बढ़ती है, तो L T minus L naught क्या हो गया, change in length. L naught क्या है, ओरिजिनल लेंथ है जीरो डिग्री सेल्सियस। तो ये change in length upon original length मतलब क्या बन गया, स्ट्रेन। सिंस ये टेम्परेचर चेंज के कारण आ रहा है तो इसे हम लोग नाम दे देते हैं थर्मल स्ट्रेन। तो ये एक फॉर्मूला बन जाता है अल्फा टी। अब इसमें कोई डरने की जरूरत है नहीं, बाकी इसी से रिलेटेड चीजें हैं। इसे हम लोग कवर करेंगे कहां पर, थर्मल प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर के अंदर में। ये आपको फिर से देखने को मिल सकता है। लेकिन बाई चांस जब कभी-कभी क्या होता है कि जब आप किसी बुक्स में से सवाल सॉल्व कर रहे होते हो तो अचानक से ये सवाल बीच में प्रकट हो जाते हैं, तो वहां पे आपको डरना नहीं है। ये सवालों का फंडा सिंपल सा इतना सा ही है, ठीक है। श्योर है, क्लियर है, यस और नो? यदि क्लियर है तो अपने आज के सेक्शन को हम लोग यहां पर, आज के सेशन को हम लोग यहां पर समाप्त कर सकते हैं और मुलाकात फिर से करेंगे आने वाले अगले लेक्चर के दरमियान। सो तब तक के लिए।